So friends MP group five आपकी 2023 की भर्ती से संबंधित बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन ऑफिशियली दोस्तों आपको न्यूज़पेपर के माध्यम से आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई जा रही। देखिए रिसेंटली आप लोग ने यहाँ पे एग्जाम दिया, आपका रिजल्ट यहाँ पे जारी हुआ। इसके बाद डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन के लिए आपको यहाँ पे बुलाया गया। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन के लिए जब यहाँ पे काफ़ी कैंडिडेट्स यहाँ पे गए तो डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन की प्रोसेस में कैंडिडेट्स को दोस्तों यहाँ पे बाहर कर दिया गया। उनको बोल दिया गया कि आप लोग यहाँ पे अपात्र हैं, यानी कि नॉट एलिजिबल है और आप लोगों को यहाँ पे नियुक्ति यहाँ पे नहीं दी जाएगी। ठीक है, ऐसे में ये करीब करीब दोस्तों देखिए जो नॉट एलिजिबल यहाँ पे जो कैंडिडेट्स थे टू नाइन्टी टू, दो सौ बयानवे यहाँ पे ऐसे कैंडिडेट थे जिन्होंने हाई कोर्ट का यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे रास्ता अपना, यानी कि हाई कोर्ट में, जबलपुर हाई कोर्ट में एक पिटीशन दोस्तों यहाँ पे दायर की, यानी कि एक याचिका जबलपुर हाई कोर्ट में यहाँ पे दायर की गई और इसमें पूरा यहाँ पे जांच हुई कि रूल बुक में आ, क्या लिखा गया, ठीक है, और क्या एक्चुअली में यहाँ पे फॉलो हुआ, ठीक है, और कैंडिडेट के पास यहाँ पे क्या क्वालिफिकेशन थी। तो सभी चीज़ों की दोस्तों यहाँ पे जांच हुई, सभी नियम यहाँ पे देखे गए। लेकिन ये जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जो निकल के यहाँ पे जो आई है, ये सभी 292 कैंडिडेट्स के फेवर में दोस्तों यहाँ पे आई है। और हाई कोर्ट का यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे जो डिसीजन यहाँ पे जो आया है, इन सभी 292 कैंडिडेट्स के फेवर में यहाँ पे रहेगा, ठीक है। और अब फाइनली हाई कोर्ट की तरफ से ऑर्डर्स यहाँ पे जारी यहाँ पे कर दिए गए हैं कि फाइनली इन सभी कैंडिडेट्स को, ठीक है, जिन्होंने यहाँ पे पिटीशन यहाँ पे दायर की, ठीक है, जो भी नॉट एलिजिबल यहाँ पे हुए, ठीक है, तो उन सभी को POSTING यहाँ पे दी जाए। और POSTING कब दी जाए और यहाँ पे इसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे दे दी गई। तो दोस्तों पूरी जानकारी हम लोग यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से हम लोग यहाँ पे कवर कर लेते हैं। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आगे की कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे नहीं छूटनी चाहिए, ठीक है। और नर्सिंग और पैरामेडिकल यानी कि स्वास्थ्य विभाग की सभी वैकेंसीज की जानकारी भी मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को और बढ़ते हैं हमारी इन्फॉर्मेशन की ओर। देखिए यहाँ पे लिखा है, हाई कोर्ट ने याचिकाओं पर दिए आदेश, 292 आवेदकों को एएनएम पद पर देनी होगी नियुक्ति। तो दोस्तों ये जो पूरा यहाँ पे जो मैटर है एएनएम कैंडिडेट से संबंधित यहाँ पे रहेगा, ठीक है। एएनएम कैंडिडेट्स की यहाँ पे क्या इन्फॉर्मेशन है अभी मैं आपको यहाँ पे इसमें शॉर्ट में भी आपको बता दूंगा। सबसे पहले जो जानकारी हाई कोर्ट की तरफ से यहाँ पे निकल के यहाँ पे आई है वो आप लोग यहाँ पे देख लीजिए। देखिए साफ साफ हाई कोर्ट ने बोल दिया है कि देनी होगी नियुक्ति, हर हालत में नियुक्ति यहाँ पे देनी होगी और ये हाई कोर्ट ने आदेश यहाँ पे दिए हैं, ठीक है। इसमें देखिए यहाँ पे लिखा है, ये जानकारी दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर में, ठीक है, जबलपुर का जो यहाँ पे जो एडिशन है, ठीक है, यहाँ पे दोस्तों इन्फॉर्मेशन आई है। लिखा है हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सुरेश कुमार और जस्टिस विवेक जैन की युगल पीठ ने एएनएम नियुक्ति से जुड़ी 292 याचिकाओं की सुनवाई की। सुनवाई के बाद कोर्ट ने अपने आदेश में एएनएम के पद पर नियुक्ति दिए जाने के आदेश दिए हैं। कोर्ट ने कहा कि यदि आदेश का पालन नहीं किया गया तो ठीक है, कोर्ट ने बोला कि आदेश का यदि पालन यहाँ पे नहीं किया गया तो आयुक्त जो है स्वास्थ्य सेवा के उनको कोर्ट में आकर जवाब देना होगा। कोर्ट ने नियुक्ति के संबंध में कहा कि तीन शर्तों को शिथिल कर एएनएम के पद पर नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी की जाए। याचिकाकर्ता 8 नवंबर को सुबह 9 बजे के बाद संबंधित सीएमएचओ, ठीक है, तो इस लाइन को आप लोग अच्छे से सुने। याचिकाकर्ता जितने भी हैं 8 नवंबर को सुबह 9 बजे के बाद आपका जो संबंधित सीएमएचओ यानी कि मुख्य चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी, जिसको आप लोग यहाँ पे chief medical officer of health, ठीक है, जो कि डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे जो रहता है, ठीक है, के सामने पेश होकर सीएमएचओ के सामने पेश होकर प्रक्रिया में शामिल होंगे। सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता बालाघाट निवासी, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ पिटिशनर्स थे, आ, कुछ यहाँ पे बालाघाट के थे, आ, उनके नाम दिए गए हैं, ठीक है। इसके सहित यहाँ पे 292 आवेदक यहाँ पे और थे, उनकी ओर से दलील दी गई कि फरवरी में एएनएम की परीक्षा में याचिकाकर्ता शामिल हुए। इसके बाद लिखते हैं, लेकिन वेरिफिकेशन के दौरान तीन शर्तों का पालन न किए जाने के आधार पर याचिकाकर्ताओं को प्रक्रिया से बाहर कर दिया गया था। इन शर्तों में बारहवीं की परीक्षा जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान व रसायन शास्त्र से पास होना जरूरी किया गया। साथ ही एएनएम की ट्रेनिंग शासकीय अस्पताल से कम से कम दो वर्ष की अवधि की होने जैसी तीन शर्तें यहाँ पे लगा दी गई थी। तो दोस्तों देखिए, ये 292 कैंडिडेट्स को हाई कोर्ट का दरवाज़ा यहाँ पे क्यों खटखटाना पड़ा, क्यों हाई कोर्ट की यहाँ पे मदद यहाँ पे लेनी पड़ी। सबसे पहले यहाँ पे जो बात थी, ठीक है, ट्वेल्थ पास होना, तो ट्वेल्थ यहाँ पे बायोलॉजी से पास होना यहाँ पे ज़रूरी था, ठीक है, तो ये शर्त यहाँ पे रखी गई थी। और इसके बाद यहाँ पे आ, बोला गया था कि कम से कम आपके पास यहाँ पे डिप्लोमा होना चाहिए था, ठीक है। एएनएम का दोस्तों डिप्लोमा नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग, ठीक है, नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग डिप्लोमा यहाँ पे होना चाहिए था। लेकिन पहले दोस्तों यहाँ पे डिप्लोमा नहीं होता था, पहले एएनएम का दोस्तों सर्टिफिकेट कोर्स यहाँ पे होता था। तो सभी कैंडिडेट्स जो थे जिनके पास सर्टिफिकेट कोर्स था, तो सभी कैंडिडेट्स ने सर्टिफिकेट कोर्स से ही फॉर्म को अप्लाई किया था और यही वेरिफिकेशन में यहाँ पे चेक यहाँ पे होना चाहिए था। लेकिन रूल बुक के अकॉर्डिंग डिप्लोमा मांगा गया तो डिप्लोमा नहीं था, इस वजह से नियुक्ति नहीं दी गई। और ऐसे में करीब करीब 292 कैंडिडेट्स ने हाई कोर्ट की जो है आ, मदद यहाँ पे लेना चाहा और सभी नियम यहाँ पे देखे गए और ये जो पूरा डिसीजन यहाँ पे जो आया है आ, सभी कैंडिडेट्स के फेवर में यहाँ पे आया है और कोर्ट ने बिल्कुल यहाँ पे ऑर्डर्स यहाँ पे सख्त, ठीक है, बहुत ही स्ट्रिक्ट ऑर्डर्स यहाँ पर दिए गए कि यदि ये ऑर्डर्स यहाँ पे फॉलो नहीं किए गए, ठीक है, आप लोग ने यहाँ पे देखा भी होगा, यदि ये ऑर्डर्स फॉलो नहीं किए गए तो आयुक्त जो है स्वास्थ्य सेवा के, तो उनको कोर्ट में आकर इसका जवाब यहाँ पे देना होगा। तो दोस्तों जो भी डिसीज़न आया बहुत ही अच्छा है और देखिए थोड़ी देरी भले यहाँ पे हुई ज्वाइनिंग में, ठीक है, POSTING में यहाँ पे थोड़ी यहाँ पे देरी हुई, लेकिन ओवरऑल यहाँ पे जो भी मेहनत थी बिल्कुल यहाँ पे रंग लाई और जितनी भी तैयारी की, जितनी भी प्रिपरेशन की, जितनी भी मेहनत की, ठीक है, इस मोड़ पे आके जो है यहाँ पे जो है ख़त्म हुई और फाइनली इन कैंडिडेट्स को ज्वाइनिंग यहाँ पे दी जाएगी, ठीक है, ग्रुप फाइव के रिक्रूटमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है, ग्रुप फाइव के रिक्रूटमेंट की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो समूह पाँच की भर्ती से संबंधित था और ये पिटिशनर्स थे, तो इन्होंने एक यहाँ पे लीगल एक्शन लिया और जब कभी भी लीगल एक्शन यहाँ पे लिया जाता है, यानी कि कोर्ट की मदद यहाँ पे ली जाती है, तो जब कोर्ट अपना डिसीज़न यहाँ पे सुनाता है तो किसी की भी यहाँ पे नहीं सुनता, सिर्फ कोर्ट की यहाँ पे सुनी जाती है। और यहाँ पे सभी जो डिसीजंस आए बिल्कुल यहाँ पे आ, सही आए हैं और जो भी यहाँ पे कैंडिडेट के पास क्वालिफिकेशन थी, सर्टिफिकेट कोर्स था, तो उसको यहाँ पे अलाउ यहाँ पे किया गया। बायोलॉजी सब्जेक्ट था, ठीक है, तो इसको भी यहाँ पे अलाउ यहाँ पे कर दिया गया। तो अच्छी बात है, एक पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पे रही, ठीक है। अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को आपको इस वीडियो को आपको क्या करना है, शेयर कर देना है, शेयर जरूर करना अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को, ठीक है, और वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। स्वास्थ्य विभाग से संबंधित सभी VACANCY की जानकारी मिलती रहेगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.